Hi everyone, this is Saurabh Thakur और आप देख रहे हैं Reader-Response Theory पे मेरी लेक्चर सीरीज, जिसमें मैं एक लेक्चर बना चुका हूं। अगर नहीं देखा है तो वो ज़रूर देख लेना, क्योंकि वो इस लेक्चर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Introductory lecture. This is the second lecture on Reader-Response Theory and I am covering two writers, Stanley Fish and Norman Holland. मैं बता दूं आपको कि Stanley Fish और Norman Holland का कोई इतना खास कुछ नहीं है, छोटी सी ये वीडियो होने वाली है। फटाफट से इन दोनों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले Stanley Fish की अगर हम बात करें, वैसे तो डिटेल में मैंने आपको समझा दिया है पहले वाले लेक्चर में कि किस चीज़ को बिलोंग करता है, Affective Stylistics और Social Reader-Response Theory को ये बिलोंग करता है। वो दोबारा से मैं समझाऊंगा नहीं क्योंकि वो पहले लेक्चर में है। तो Stanley Fish अमेरिकन था और Reader-Response Theory में काफ़ी इन्फ्लुएंस रहा Stanley Fish का भी। और सिंपल सी मैं इसके बारे में सिर्फ एक टर्म की बात करूंगा, वैसे तो मैं पिछले वीडियो में भी बात कर चुका हूं। इसकी एक टर्म आती है हमारे पास, वैसे कॉइन Stanley Fish ने नहीं की है, लेकिन इसने इस चीज़ के बारे में बात की है काफ़ी। Interpretive Community. Interpretive Community मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था कि Interpretive Community, क्योंकि ये Reader-Response Theory को बिलोंग करते हैं तो इनका रीडर पे ज़्यादा फोकस रहेगा, इंटरप्रिटेशन पे ज़्यादा फोकस रहेगा कि रीडर्स कैसे एक वर्क को इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से। तो उसी बात पे इसने कहा था कि वो कम्युनिटी पे बेस्ड होगा कि मान लो मैं किसी भी अलग कम्युनिटी से आता हूं तो मेरा पढ़ने का नज़रिया, मेरा पढ़ने का तरीका, लैंग्वेज की मेरी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल अलग होगी। अगर मैं हिंदू हूं मेरी अलग होगी, मुस्लिम की अलग होगी। अगर मैं किसी अलग कास्ट से आता हूं, किसी रीजन से आता हूं, किसी नेशनैलिटी से आता हूं, तो हर एक तरीके से मेरी जो कॉम्प्रिहेंशन होगा वो अलग होगा। उसी तरीके से ये कहता है कि जो हमारा लैंग्वेज है, लैंग्वेज भी हम उसी हिसाब से समझेंगे जिस हिसाब से उसका मीनिंग हमारी कम्युनिटी में है, हमारी सोसाइटी में है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि भले ही मैं हिंदी बोल रहा हूँ, आप हिंदी समझते हैं, ज़रूरी नहीं है कि मेरी हिंदी में जो मैं एक शब्द बोल रहा हूँ उसका मतलब आपके इलाके में भी सेम हो। हो सकता है आप इंडिया के किसी भी कोने से हो, सकता है आप पाकिस्तान से हो, तो हो सकता है कि जो वर्ड में हिंदी का कोई भी एक वर्ड बोल रहा हूँ, मान लो मैं बैल बोल रहा हूँ, तो बैल को हो सकता है कि कोई और है वो किसी और तरीके से बोल रहा है, हो सकता है उनका एक्सेंट अलग है, हो सकता है उनका कंटेक्स्ट अलग है बोलने का। तो लैंग्वेज में भी वेरिएशंस आती है जब आपकी कम्युनिटी अलग होती है, तो वो चीज़ समझने वाली है। तो उसी चीज़ को ही Interpretive Community कहता है कि हर एक इंसान अपने एक्सपीरियंस से जो भी एक वर्क है उसको रीड करेगा, उसको इंटरप्रेट करेगा, और वो उसका एक्सपीरियंस बेस्ड होगा उसकी कम्युनिटी पे कि वो कहाँ से आता है। लैंग्वेज को भी वो उसी हिसाब से उसकी समझने की शक्ति होगी और प्रक्रिया होगी, ठीक है। तो Interpretive Community इतना याद रख लेना, Stanley Fish का है, इसके बारे में बात करता है। और ये क्या है मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया, इस लेक्चर में भी बता दिया, ठीक है। अब मैं इसके आपको दो तीन Works बताऊंगा। एक इसका जो काफी फेमस वर्क है वो है सरप्राइज्ड बाय सिन, ठीक है। इसका सबटाइटल है the reader in Paradise Lost.
ये वर्क आया 1967 में। एक इसका और वर्क है is there is there a text in the class question mark, 1980 में ये वर्क आया, ठीक है। तो एक बात याद रखना, Stanley Fish ने मिल्टन की काफी बात की है। पैराडाइज लॉस्ट जो है वो मिल्टन का है, तो उसी को ये सरप्राइज बाय सिन, इसका इसका ये नाम तो याद रख ही लेना क्योंकि पूछा जा सकता है। How Milton Works, इसने एक ये भी वर्क लिखा है, हाउ मिल्टन Works, 2001 में ये आया है। एक इसका और वर्क आया है how to write write a sentence, ये रिसेंट है 2011 में। तो देखो ये Reader-Response Theory का बंदा है, तो how to write a sentence and read the one, आगे इसका टाइटल ऐसे है कि कैसे एक सेंटेंस को लिखना है और कैसे उसको पढ़ना है, ठीक है। तो राइटिंग और रीडिंग के बारे में ऑब्वियसली ये बात करेगा क्योंकि ये Reader-Response Theory का बंदा है, ठीक है। तो how Milton Works, Milton के काम पे भी इसने काफी फोकस किया, मिल्टन के बारे में भी इसने स्टडीज की है। Surprised by sin, reader in Paradise Lost, इसने इसके बारे में भी बात की है, ठीक है। इसके फिलहाल मुझे लगता है इतने Works काफ़ी है, बाकी मैं देख लेता हूँ अगर कुछ और है। वैसे तो देखो एक राइटर की बहुत सारी बुक्स होती है लिखी हुई, ज़रूरी नहीं है कि इतनी ही है जितनी मैं बताता हूँ, लेकिन इतना काफ़ी है हमारे लिए, मुझे ये लगता है। The reader in paradise काफ़ी है, इतने Works आप याद रख लो इसके, ठीक है, Stanley Fish के। अब हम आगे चलते हैं, इतना ही था Stanley Fish का, इससे ज़्यादा आपको डीप में जा, जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो अब हम Norman Holland की सीधी एकदम से बात कर लेते हैं। इसका पॉलिटिक्स में भी थोड़ा था कॉन्ट्रीब्यूशन, पर वो हमारे काम का नहीं है। हम सिर्फ लिटरेचर पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे और UGC NET के पर्सपेक्टिव पर्सपेक्टिव से, ठीक है। दूसरी चीज आती है हमारा भाई साहब नॉर्मन, जो कि नॉर्मल नहीं है क्योंकि वो साइकोलॉजी की बात करेंगे। Norman Holland, Norman Holland भी अमेरिकन था और Norman Holland ने साइकोलॉजी की बात की। फर्स्ट लेक्चर में मैं बता चुका हूं कि ये साइको एनालिटिक मतलब साइकोलॉजी जो Reader-Response Theory है उस, उससे रिलेटेड है, मतलब कि रीडर की साइकी पे ज्यादा काम करेगा। Norman Holland की कोई टर्म नहीं है, इसके सिर्फ Works है। Works मैं आपको बता, बताता हूं, पोएम्स इन पर्सन, ठीक है, पोएम्स इन पर्सन 1973 में ये वर्क आया है, ठीक है। इसका सबटाइटल मैं आपको बता देता हूं, थोड़ा सा लंबा है और है साइकोलॉजी से रिलेटेड। आपने समझ लेना जहां साइकोलॉजी का नाम आ जाए वहां पे Norman Holland आ गया, ठीक है। Poems in Persons, an introduction to the psychoanalysis of literature, an introduction to the psychoanalysis of literature 1973। अब इसमें आपने ध्यान रखना है, अब इस वर्क में ये क्या बात करता है, ये कहता है कि एक जो राइटर होता है वो अपने राइटिंग के थ्रू एक्सप्रेस करता है अपनी पर्सनल आइडेंटिटी को, ठीक है, और एक जो रीडर होता है वो रिक्रिएट करता है उस वर्क से अपनी आइडेंटिटी, समझ गए? यही बात मैंने फर्स्ट लेक्चर में भी समझाई थी कि हम कुछ भी लिख रहे हैं, हम अपनी पर्सनल एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहे हैं, अपनी पर्सनल आइडेंटिटी को एक्सप्रेस कर रहे हैं। उसी तरह एक रीडर है, वो उसको रिक्रिएट करता है और अपने हिसाब से, अपनी आइडेंटिटी के हिसाब से, अपने एक्सपीरियंसेस के हिसाब से उसको रिलेट करता है उसके साथ और उसको उसका एक मीनिंग निकालता है, ठीक है। दूसरा इसका वर्क है five readers reading, five readers reading 1975 में वर्क आया। इसमें इसने क्या किया कि पांच स्टूडेंट्स को लिया, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को, और उनको थ्री शॉर्ट स्टोरीज दे दी। तो उन थ्री शॉर्ट स्टोरीज पे उनके जो रिस्पॉन्सेज आए उसको इसने इकट्ठा किया और उसको एनालाइज किया, मतलब कि उनकी साइकोलॉजी पे बेस्ड, ठीक है। तो साइकोलॉजी पे फोकस रहेगा Norman Holland का। एक इसका वर्क और है laughing, laughing a psychology of humour 1982, ठीक है जी। लाफिंग के बारे में कि हंसना खेलने की जो चीज़ें हैं वो भी हमारी साइकी से कहीं ना कहीं रिलेटेड होती है। कि एक मैंने कोई चीज़ पढ़ी थी बहुत ही मज़ेदार कि जो हर वक्त हंसते रहते हैं लोग, बस उन्हें एक, एक बार प्यार से गले लगा लो तो जी भर कर रोते हैं। कुछ ऐसा था कि जो लोग बहुत हंसते खेलते हैं उनको एक बार प्यार से आप गले लगा दो तो रो देंगे वो। अंदर से सभी लोग टूटे हैं इस दुनिया में, है ना। इंसान का जीवन ही ऐसा है, कठिनाइयों भरा, लेकिन हमने अच्छी चीज़ें देखनी है ना। तो laughing a psychology of humour 1982, इसमें भी एक केस स्टडी की है इसने एक वुमन की, उस पर केस स्टडी की है कि क्या क्या है, किस चीज़ से हम खुश होते हैं, क्या है, मतलब कि साइकोलॉजी से रिलेटेड। यहाँ भी साइकोलॉजी आ रहा है, इसके सबटाइटल में भी साइकोलॉजी है, तो ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है। फाइव रीडर्स रीडिंग, इसके बस ये तीन Works याद रख लो। Norman Holland Reader-Response का बंदा है, Norman Holland, Norman Holland करता है साइकोलॉजी की बात, इसके ये तीन Works है, इसको याद रख लो। आपको और Works याद करने हैं, आपकी कैपेसिटी है तो आप गूगल पे जाइए, आपको बहुत सारी बुक्स मिल जाएगी, इसकी भी मिल जाएगी, Stanley Fish की भी मिल जाएगी, ठीक है। तो इतना काफ़ी है मेरे हिसाब से इस लेक्चर में इतना ही। अगला लेक्चर इंपॉर्टेंट होगा Wolfgang Iser और एक बंदा और है Hans Robert Jauss, उस पर मैं बनाऊंगा, ठीक है। वो क्योंकि उनकी एक दो टर्म्स है थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड, वो मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही, ठीक है। अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए एंजॉय करो, बाय।